नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम दीपाली है। मैं ब्लेसिंग टीम भुवनेश्वर से हूँ। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं VLADIMIR MEGRE की रचना अनेस्थीसिया, जिसके आज चैप्टर 21 के बारे में बात करेंगे, जिसका शीर्षक है टचिंग पैराडाइज या स्पर्श करने वाला स्वर्ग। दोस्तों, अब तक की पाठ्यक्रम से हमें पता चला किस तरह अनेस्थीसिया प्रकृति से जुड़ी हर विषय हमको अवगत कराती है कि हमको किस तरह प्रकृति से अपना कनेक्शन बनाना चाहिए और नई नई जानकारी हमारे सामने लाती है। इसके पहले के पार्ट में हमें अनेस्थीसिया ने अवगत करवाया कि किस तरह हमें पैसों के मुद्दों में सतर्कता बरतनी चाहिए, नहीं तो नकारात्मक ऊर्जा हम पर हावी हो जाती है। आइए आज के पाठ्यक्रम की तरफ बढ़ते हैं और जानते हैं अनेस्थीसिया आज हमको क्या नया बताना चाहती है। तो चलिए बढ़ते हैं कहानी की तरफ। आपका दिमाग मुझे समझने की कोशिश में थक गया है, लेकिन मैं पास, मेरे पास अभी भी बहुत कुछ है जो मैं कहना चाहती हूँ और मैं चाहती हूँ उससे पहले आप थोड़ा आराम कर लें। और हम घास पर बैठ गए। अनेस्थीसिया ने मुझे पकड़कर अपनी ओर खींच लिया। अब मेरा शरीर उसके शरीर से स्पर्श हो रहा था। उससे मेरी नज़दीकी मेरे सिर के पिछले हिस्से में एक सुखद गर्मी का एहसास उत्पन्न कर रही थी। मुझसे डरो मत VLADIMIR, आराम करो, ऐसा कहकर वह चुपचाप घास पर लेट गई ताकि मैं और ज़्यादा सुखद और आरामदायक स्थिति से आराम कर सकूं। उसने अपनी उंगलियों को मेरे बालों में फेरना शुरू किया। कभी-कभी वह मेरे बालों को सहलाकर नीचे कर देती, मानो वह कंघी कर रही हो। उसी के साथ अपने दूसरे हाथ से वह मेरे माथे, मेरे भौहों के आसपास हाथ फेर रही थी। कभी-कभी वह अपने नाखूनों को मेरे सिर के विभिन्न स्थानों पर हल्के से चुभाती थी। यह सब मुझे शांति और ज्ञान की अनुमति दे रहा था। फिर मेरे कंधों पर हाथ रखते हुए अनेस्थीसिया ने कहा, कृपया सुनो कि तुम्हारे चारों ओर क्या आवाज़ें हैं। मैंने सुना और मेरे कान ने स्वर, लय और ध्वनि की अवधि में कई अंतरों को पकड़ा लिया। मैंने उन अंतरों को सूचीबद्ध करना शुरू किया। पेड़ों के में गाते पक्षी, घास में चहचहाते कीड़े, पेड़ों की सरसराहट और पक्षियों की ताली बजाते शोर मचाते पंख। मैं जो कुछ भी सुन रहा था उसे सुनने और सूचीबद्ध करने के बाद मैं चुप हो गया और ध्यान से सुनना जारी रखा। वो मुझे बहुत ही सुखद और दिलचस्प लग रहा था। आपने उन सभी का नाम नहीं लिया, अनास्तीसिया ने टिप्पणी की। हाँ, मैंने जवाब दिया। हो सकता है जिसके मुझे याद हैं वह बताया और जो नहीं बताया वह मेरे लिए अर्थहीन और महत्वहीन है। अर्थात VLADIMIR, क्या तुमने सच में मेरे दिल की धड़कन नहीं सुनी? अनास्तीसिया ने पूछा। क्या वास्तव में मैंने उसके दिल की धड़कन नहीं सुनी या मैंने उसमें ध्यान नहीं दिया? मैंने हिचकते हुए अनास्तीसिया से कहा, बेशक मैंने सुनी थी, बहुत अच्छे से सुनी थी आपकी धड़कन।
बहुत ही शांत और सामान्य थी। उन ध्वनियों के अंतराल को याद करने का प्रयास करो Vladimir, जिसे आपने सुना। ऐसा करने के लिए कोई प्रमुख ध्वनियों का चुनाव कर लीजिए। मैंने कुछ कीट पतंग की आवाज़ें, कुओं की आवाज़ें और झरने की बहती हुई पानी की गड़गड़ाहट और छप-छप की आवाज़ों को चुना और उन्हें याद रखा। अब मैं उन उन अपने दिल की धड़कन को तेज कर दूँगी और तुम सुनोगे कि तुम्हारे आसपास क्या होता है। Anastasia के दिल की धड़कन तेज हो गई और उसके मद्देनज़र मेरे आसपास सुनाई देने वाली ध्वनि की भी लय, ताल और रागनी में भी तेज़ी आ गई। आश्चर्यजनक, यह अविश्वसनीय है, मैं चिल्लाया। क्या आपका मतलब है कि आपके दिल की धड़कन की लय पर इतनी उत्सुकता से प्रतिक्रिया दे रही है प्रकृति? Anastasia, हाँ, सभी, बिल्कुल सभी। घास के छोटे से हिस्से से लेकर बड़े पेड़, यहाँ तक कि छोटे छोटे कीट पतंग मेरे दिल की लय और ताल के बदलाव का जवाब दे रहे हैं। पेड़ अपनी आंतरिक प्रतिक्रिया को और प्रक्रिया को तेज करते हुए, प्रतिक्रिया देते हुए अधिक ऑक्सीजन का निर्माण शुरू कर रहे हैं। क्या लोगों के आसपास के सभी पौधे और जानवर इसी तरह प्रतिक्रिया करते हैं? मैंने Anastasia से पूछा। नहीं, आपकी दुनिया में वे नहीं समझते किस तरह प्रतिक्रिया दें और आप उनसे संपर्क करने की कोशिश नहीं करते हैं। इस संपर्क के उद्देश्य को नहीं समझते और उन्हें अपने बारे में पर्याप्त जानकारी नहीं देते। ऐसा कुछ पौधे और छोटे बगीचों में काम करने वाले माली के साथ हो सकता है, अगर वे लोग सब कुछ वैसे ही करें जैसे मैंने आपको बताया। बीज को अपने बारे में जानकारी के साथ संतृप्त करना और पौधों के साथ अधिक सचेत रूप से संवाद करना। क्या आप कहना चाहते हैं कि मैं दिखाऊं इस तरह के संपर्क वाले व्यक्ति को क्या अनुभूति होगी? बेशक, लेखक ने कहा, लेकिन इसे कैसे प्रतिबंधित करेंगे? मैं अपने दिल की धड़कन की लय को आपके दिल की धड़कन की लय को मिलाऊँगी और आपकी इसकी अनुभूति करेंगे। उसने अपना हाथ मेरे दिल पर रख दिया और अपनी नर्म और गर्माहट वाली हथेली से मेरी छाती को हल्का सा दबाया। धीरे धीरे उसकी धड़कन मेरे दिल की धड़कन के लय और ताल के साथ समयोजित हो रही थी और बहुत ही आश्चर्यजनक बदलाव हुआ। मुझे महसूस हुआ कि मेरे रिश्तेदार और मेरी परिवार मेरे सामने हैं। मुझे यह एक असामान्य अनुभूति हुई कि जैसे मेरी माँ मेरे पास है। मेरे शरीर में कोमलता और अच्छे स्वास्थ्य की भावना आ गई और मेरा हृदय आनंद की चरम सीमा से भर गया। सृजन की एक पूरी नई भावना अंदर आ गई।
आसपास की आवाज़ों ने मुझे पोषक, पोषण देते हुए, मेरी देखभाल करते हुए, यानी कि मेरा पूरा नर्चर करते हुए, मुझसे बातें करती हुई ब्रह्मांड की पूरी सच्चाई का संचार किया और अपने सभी विवरणों को एक व्यापक सत्य के रूप में प्राप्त, प्रस्तुत किया, जिसे मैंने सहज रूप से महसूस किया। मेरी आत्मा ने एक खुशी, एक स्वतंत्रता और ब्रह्मांड के प्रति एक नई समझ को महसूस किया। मेरे चारों ओर की आवाज़ों ने मुझे सहलाया और मुझे वह सच बताया जो वो जानते थे, जिसे मैं अभी तक अनभिज्ञ था और पूरी तरह से समझ नहीं पाया था। लेकिन वे आवाज़ें केवल अंतर्मुखी थी। मैंने अपने जीवन में जितनी भी हर्षित और मधुर अनुभव किए थे, वह सभी एक ही सुंदर अनुभूति में विलीन हो गए। शायद यही वो अनुभूति है जिसे सुख या खुशी कहते हैं। लेकिन जैसे ही Anastasia ने अपने दिल की धड़कन की लय को बदलना शुरू किया, वह अद्भुत अनुभूति मुझसे दूर होती चली गई। मैंने Anastasia से कहा, कृपया और अधिक Anastasia, मैं इसे बहुत लंबे समय तक नहीं कर सकती Vladimir. आखिरकार मेरी अपनी भी एक लय है। बस थोड़ा और, मैंने Anastasia से याचनापूर्वक कहा। एक बार फिर Anastasia ने कुछ समय के लिए मुझे उस खुशी की अनुभूति लौटा दी। धीरे धीरे वह नष्ट हो गया। फिर भी मेरी स्मृति में एक सुखद चमत्कार अनुभूति का कण छोड़ गया। हम कुछ देर चुप रहे। फिर मुझे Anastasia की आवाज़ एक बार फिर सुनने की इच्छा हुई, इसलिए मैंने पूछा, क्या पहले के लोग जैसा कि आदम और ईव इस तरह आनंद से रहते थे? आप लोग ने अभी तक झूठ बोला। आप लोगों चा, के चारों ओर जीवन बहुत ही समृद्ध और आनंदित है। आप लोगों के हाथ में सब कुछ है। यह कितना उबाऊ हो जाता अगर करने के लिए कुछ नहीं होता। Anastasia ने जवाब देने की बजाय मुझसे एक सवाल पूछा, मुझे बताओ Vladimir, क्या बहुत से लोग आदम के बारे में ऐसा ही सोचते हैं जैसा अभी आपने सोचा? शायद बहुमत, लेकिन उनके पास स्वर्ग में करने के लिए क्या था? लेखक ने Anastasia से पूछा और साथ ही टिप्पणी की, बाद में मनुष्य ने सब कुछ विकसित करना और सोचना शुरू किया। श्रम से मनुष्य का विकास हुआ, वह श्रम से होशियार बन गया, इसलिए श्रम को धन्यवाद। प्रत्युत्तर में Anastasia ने कहा, हाँ, श्रम की आवश्यकता है, लेकिन पहला मनुष्य आज अपने वंशजों की तुलना से असीम रूप से अधिक चतुर था। उसका श्रम अधिक सार्थक था। इसके लिए काफ़ी बुद्धिमत्ता, जागरूकता और इच्छा शक्ति की आवश्यकता थी। लेखक ने पुनः टिप्पणी की, लेकिन आदम ने स्वर्ग में क्या किया? क्या उसने बगीचे की देखभाल की या कुछ ऐसा जो आप किसी भी माली द्वारा नहीं किया जा सकता, ना कि पौधे प्रजनन विशेषज्ञों ने इसका उल्लेख किया हो?
आदम की गतिविधियों के बारे में बाइबल में कुछ भी नहीं कहा गया है। प्रत्युत्तर में Anastasia ने कहा, अगर बाइबल में सब कुछ विस्तार से बताया तो इसे एक ही मानव जीवन में पढ़ना असंभव होगा। बाइबल के प्रत्येक पद के पीछे एक अद्भुत जानकारी है, इसे समझना होगा। क्या आप जानना चाहते हैं आदम ने क्या कहा? मैं आपको बताऊंगी, लेकिन पहले याद रखें, यह बाइबल ही है जो हमें बताती है कि परमेश्वर ने आदम को नाम देने और पृथ्वी में रहने वाले प्रत्येक प्राणी को उद्देश्य, प्रत्येक प्राणी की उद्देश्य की निर्दिष्ट करने के लिए नियुक्त किया और एडम ने ठीक वैसा किया। उन्होंने वह किया जो दुनिया के सभी वैज्ञानिक संस्था मिलकर भी अभी तक हासिल नहीं कर पाए हैं। Anastasia की बात सुनकर लेखक ने प्रश्न किया, Anastasia, क्या तुमने कभी भगवान से अपने लिए कुछ मांगा है? Anastasia ने जवाब दिया, मैं क्या और मांगूं जबकि इतना सब कुछ पहले ही दिया जा चुका है। मेरा काम है ईश्वर के हर दिए हुए चीज़ को धन्यवाद देना और हर काम उनके काम को सुचारू रूप से चलने के लिए उनकी मदद करना। तो अब तक के लिए इतना ही दोस्तों, नमस्कार।